Hi everyone, welcome to my channel. मैं हूं शिवानी, लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए एक और हैशटैग BeBold की वीडियो। आज हम बात करने वाले हैं लड़कों के शरीर से जुड़ी एक प्रॉब्लम के बारे में जिसका नाम है phimosis. इसके बारे में मैंने थोड़ी बहुत पहले बात की हुई है अपनी एक दूसरी वीडियो में, जहां मैंने बॉयज़ के प्राइवेट पार्ट से रिलेटेड जो भी क्वेरीज थी मेरे पास उनके आंसर दिए थे। उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखना, बाकी और भी नॉलेज आपको काफ़ी उस वीडियो में मिलने वाली है। इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे मैं उसका लिंक दे दूंगी, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हो। आइए फ़िलहाल आज डिटेल में डिस्कस करते हैं phimosis के बारे में। अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो आपको कुछ नया जानने को मिलेगा, ताकि अगर आपके साथ या आपकी किसी जानने वाले के साथ ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप उसको गाइडेंस दे सको। अगर आपको खुद को ये प्रॉब्लम है पहले से तो कैसे इसका ट्रीटमेंट करना है, क्या ट्रीटमेंट होता है इसका, कैसे ये ठीक हो सकता है, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। फटाफट से शुरू करते हैं आज का वीडियो। पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना और शेयर ज़रूर करना इसे बाकी लोगों के साथ में। पहली बार मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले सरल भाषा में डिस्कस करते हैं कि phimosis की प्रॉब्लम आखिर है क्या। बॉयज़ में जनरली 8 से 10 साल की उम्र तक जब आते हैं वो, तो उनके पीनिस पे जो स्किन होती है, जो आउटर स्किन होती है, वो आराम से पीछे होने लगती है। अगर 8 से 10 साल की उम्र में ये नहीं भी होता तो भी आगे चल के 15, 16, 17 साल की एज में मैक्सिमम ऐसा होने लग जाता है कि वो आराम से इजीली अपनी स्किन को पीछे कर सकते हैं, यूरिन पास कर सकते हैं और उसके बाद उसे कवर भी कर सकते हैं। लेकिन कुछ बॉयज़ में ऐसा होता है कि इस उम्र तक आते आते भी उनकी स्किन जो है वो ठीक से पीछे नहीं होती है और उनका जो हेड होता है, पीनिस हेड, उसमें वो चिपकी रहती है। इसके कारण उन्हें काफ़ी सारी प्रॉब्लम हो सकती है। कुछ बेसिक सी प्रॉब्लम ये है कि जब वो यूरिन पास करने जाते हैं, पेशाब करने जाते हैं तो दर्द फील होता है, पेशाब रुक रुक के आता है, यूटीआई इन्फेक्शन इसकी वजह से लगा रहता है, स्वेलिंग आपको हो सकती है, आपको लगातार इसकी वजह से, क्योंकि वहाँ गंदगी वगैरह जमा है, अगर स्किन पीछे नहीं जाएगी, आप उसे ठीक से क्लीन नहीं कर पाओगे तो बैक्टीरिया बिल्डअप हो सकता है, इन्फेक्शन आपको लग सकता है, आपको रेडनेस हो सकती है वहाँ पे। जब आगे चल के आप अपने पार्टनर के साथ इंटीमेट होगे तब आपको डिस्कम्फर्ट हो सकता है, पेन हो सकता है, ब्लीडिंग भी हो सकती है, स्किन कट फट सकती है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा सीवियर केसेस में वहाँ पस भी पड़ जाता है और तब कंडीशन और ज़्यादा ख़राब हो सकती है। अब डिस्कस करते हैं कि इसके रीज़न क्या होते हैं, आखिर ये प्रॉब्लम हो क्यों जाती है। पहला तो ये कि नेचुरली ही आपकी स्किन वहाँ चिपक गई है, आपने उसकी ठीक से टेक केयर नहीं करी। दूसरा रीज़न, अगर आप प्रॉपरली हाइजीन मेंटेन नहीं करते हो, गंदगी वहाँ रखते हो, साफ़ सफाई का ध्यान आप नहीं रखते हो, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तीसरा, आपको अगर बार बार यूटीआई होता है, यूरिन इन्फेक्शन होता है, उसकी वजह से हो सकता है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन की वजह से भी ये हो सकता है। तो नेक्स्ट अब बात करते हैं कि अगर आपको ये हो गया है तो उसका ट्रीटमेंट क्या है और कैसे आप अपना इलाज करा सकते हो। देखो, अगर आप टीनेज में हो, अभी शुरुआत ही है आपकी, तो आप खुद से पहले तो घर पे इसका थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट कर सकते हो, और वो ये है कि खुद से ही उस स्किन को थोड़ा थोड़ा पीछे करने की आप कोशिश करो। रोज़ नहाते टाइम पे आप ये कर सकते हो, बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है, खींचातानी नहीं करनी है, अदरवाइज़ प्रॉब्लम और बढ़ सकती है, ब्लीडिंग वहाँ हो सकती है। ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है, धीरे धीरे करके उसे पीछे करने की कोशिश करनी है। आप ये काम नहाने से पहले या बाद में ऑयल लगा के भी कर सकते हो। आप इसके लिए नारियल का तेल यानी कोकोनट ऑयल उसका यूज़ कर सकते हो, उसे लगाने के बाद में तब आप इसे पीछे करने की कोशिश कर सकते हो। दूसरा, अगर आपका टीनेज में प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, अगर ऑलरेडी आपकी उम्र 16, 17, 18 की हो गई है और ये प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है, तो आप डॉक्टर के पास जाइए और समय रहते इसका इलाज करवाइए, अदरवाइज़ आगे चल के आपको और प्रॉब्लम हो सकती है। तो डॉक्टर के पास अब जब जाएंगे तो वहाँ पे एक डॉक्टर क्या आपको ट्रीटमेंट देता है वो मैं आपको बता देती हूँ। देखो, जैसा आपकी कंडीशन होगी ना, उसको चेक करने के बाद ही वो आपको इसका ट्रीटमेंट बताएंगे। पहला तो ये हो सकता है कि वो आपको कोई ऑइंटमेंट दें, कोई क्रीम या कोई जेल कुछ ऐसा दें कि वो आपको बोलें कि इसे लगाइए आप और इससे आपकी स्किन जो है वो थोड़ी ढीली होगी और वो अपने आप ही पीछे होने लगेगी थोड़ा थोड़ा करके। तो एक एक सॉल्यूशन तो ये हो सकता है, एक ट्रीटमेंट ये हो सकता है। और दूसरा ये कि वो आपको सर्कमसीजन करने को बोलें। सर्कमसीजन मतलब जो एक्स्ट्रा स्किन होती है, जो चिपक रही होती है, उसको काट के अलग कर दिया जाता है। इसके ऊपर मेरी सेपरेट वीडियो है कि सर्कमसीजन जो डॉक्टर करते हैं वो कैसे करते हैं, क्या उसका पूरा प्रोसीजर है, सब कुछ डिटेल में मैंने डिस्कस किया है उस वीडियो में। अगेन उसका भी लिंक मैं आपको इस वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पे दे दूंगी, आप वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा ताकि आपको और उसके बारे में थोड़ी नॉलेज हो जाए। अगर बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा हो कि कट वगैरह लग जाएगा और कुछ प्रॉब्लम होगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। और अब तो मेडिकल साइंस ने इतना ज़्यादा तरक्की कर लिया है कि लेज़र प्रोसीजर से भी सर्कमसीजन होता है, जिसमें कोई कट वगैरह कुछ नहीं लगता है और ईजीली लेज़र से भी सर्कमसीजन हो सकता है। तो अगर ट्रीटमेंट की ज़रूरत आई इस तरीके की कि आपको सर्कमसीजन कराना पड़े तो हो सकता है फिर आप उस तरीके से आप करा सकते हो। तो बेसिकली इसका ट्रीटमेंट ये है कि पहला तो आप खुद से ट्राई करके देखो, बहुत ज़्यादा आपको वेट नहीं करना है, ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है। डॉक्टर के पास आप टाइम से जाइए अगर खुद से ट्रीट नहीं हो रहा है तो। अगर आप ऑलरेडी टीनेज ख़त्म कर चुके हैं और अगर आप ऑलरेडी अडल्टहुड में हैं तो डॉक्टर के पास जाके उनसे संपर्क करें, उनसे सलाह लें कि आपका इसका क्या प्रोसीजर है वो आपको कराना है, क्या ट्रीटमेंट आपको कराना है। तो इसी नोट के साथ मैं वीडियो ख़त्म कर रही हूँ। I hope आपको इसे कुछ जानने समझने को मिला हो। चाहे आपको phimosis की प्रॉब्लम है या नहीं है, अगर आपको ऑलरेडी ट्रीटमेंट हो चुका है या फिर अभी नहीं हुआ है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप अपने प्राइवेट एरिया का हाइजीन मेंटेन करके रखिए, वहाँ पे साफ़ सफाई बना के रखिए। इससे रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस हैं जो आपको मेरे चैनल पे हैश टैग BeBold playlist में मिल जाएंगी। इस पूरी प्लेलिस्ट को आप ज़रूर चेक कीजिए और अपना हाइजीन और अपने पर्सनल टेक केयर कैसे करनी है उसकी काफ़ी सारी टिप्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। उस पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा और इस वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पे भी मिलेगा, तो ज़रूर से वो भी चेक कर सकते हैं आप लोग। तो चलिए मैं चलती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।